नमस्कार सभी को और आज मैं बात करूँगा आई लीग के बारे में तो आप में से कई लोगों को पता होगा कि अंडर थर्टीन आई लीग यह यूथ हाई लीग हम पूरा ले लेते हैं तो यूथ हाई लीग में कई ऐसे क्लब्स है जिसमें आप एकेडमी की फीस देकर अफिसे शूरु करने के बाता हो इस के पहले मैं एक इसके पास डू पर पहुंच गाया तो थोड़ा विस्तार से बताता हूं कि कैसा क्या सीन इसमें और यह वीडियो शूरू करने से पहले मैं एक चीज बोलना चाहता हूं यहां पर इस पस्ट रूप से कि अगर किसी ऑफिसियल इंसान को यह वीडियो पहुच जाए और वो यह देख ले कि अंदर की बाते यहां पर बताई जा रही है तो भाई मैं आपक सब्सक्राइब के लिए तो आप मेरी बातों का बुरा ना मानिये बस में आपको यह कहूंगा बाकी एक इनफोर्मेशन है प्लेयर्स के लिए और एक और बात आपको मैं बता दूं कि सभी क्लप्स में यह नहीं होता है यह कुछ चुनींदा क्लप्स में होता है जिसमें होता गया है कि हर सीजन में कुछ क्लप्स होते हैं उनके पास फाइनेंसिल बजट जो होता है वो बहुत स्ट्रॉंग नहीं होता है तो ऐसे में क्या होता है कि वो कुछ प्लेसे उनके पास होती है जिसको फ्री रखते हैं जिसमें वो पे करने वाले प्लेयरों को ले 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 में और एक सची घटना में आपको यह भी बता सकता हूं कि भाई मुझे भी ओफर आ चुका है कि आप पेमेंट करके आईली खेल लिजे आपकी सीवी भी स्ट्रॉंग हो जाएगी ऐसा ऐसा कुछ-कुछ हुआ है तो भाई हमने कहा कि भाई ओभैनो हम तो है अपनी अौकात के अनुसारी खेलेंगे मतलब हम में जलेंगे हैं जैसे बी वैसे खेलेंगे लेकिन है सब Penuta देखे किसी का हक मारकि नहीं खिलेंगे है और इसलिए हमने आज तक एज भी कम नहीं कराई फुटबॉल खेलने के लिए और अगर आप एज फ्रॉट के रिलेटेट चाहते कि मैं कुछ बोलूँ तब कमेंड में मुझे बताइए कि क्या में एज फ्रॉट के बारे में भी बोलूँ तो मैं उसके बारे में बोल और आपको इसलिए बता रहा हुँ क्यों कि यूँस कर सकते अच्छा तो यह से कर सकते हैं मतलब आप देखिए आप अच्छे पैसे देकर किसी क्लब में चले जाईए, वो अच्छे ट्रेनिंग ले डिजे, और यह जो पैसे देने से आपकी कोई प्लेंग 11 सुने इसचित नहीं होती है, आप बस टीम का हिस्सा बन जाओगे, आपको ट्रेनिंग टीम के साथ मिलेगी, ट्रेनिंग करोगे, रहोगे, और आप एक प्र आप जा सकता है, तो इसमें सेकंड डिजन क्लब साते हैं और आई लिक के क्लब साते हैं, ठीक है, और कुछ स्टेट लीग जिन में ऐसा होता है, तो वो मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा, और फॉरेन में भी ऐसे क्लब से जिसमें आप पे करके बहुत बड़े में खेल सकते हैं, तो वो खुला समग है आपको अगले वीडियो में करूंगा, अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा हैं, अड़े और newcomer बताथ हैं आपको क्या क्या जानने की इच्छा है, तो मैं से बारे में आपको बताते रहूंगा, और मेन बात करते हैं कि आपको ये स लिए आपको इतने पैसे मिलता है, तो सबसे पहले में आपको बता देता हूn कि second division में कितना पैसा लगेगा, उसके बाद आप आयलिक की बात करें, तो वो 5 लाग से start होता है, ठीक है, अब 5 लाग से कितना भी उपर तक जा सकता है, ठीक है, अब मानलो कि एक एक प्लेयर की space है, ठीक है, अब उसके तीन लोग आ गए, तो हो सकता है कि रेट बढ़ा दे, है न, तो मैं पिछले सीजन की ब कि इसा लगेगा अगर आपको आईलिक खिलना है तो, तो मैंने आपको दोनों कलब का बता जिये, कि इतना इतना पैसा लगता है, और कुछ कलब्स में ही लगता है, इस बात को आप याद रखिएगा, ऐसा नहीं सब कलब्स को सोचने लगए, कि हाँ, इसमें भी लगेगा, और club का नाम में आपको भी नहीं बताऊंगा ठीक है यहाँ पर एक club की reputation की बात होती है उसकी इज़्जत की बात होती है prestige जो बोलते न तो वो मैं बिल्कुल भी बरबाद नहीं करूँगा किसी भी club की तो club का नाम में आपको नहीं बताऊंगा और अगर आपको ऐसा खिलने की इच्छा है और आपको अभी source तो पता नहीं होगी हम कैसे खिलने तो भाई आप मेरी agency पर message कर सकते है description में instagram link वगेरा है email है वहाँ पर आप mail छोड़ सकते है ठीक है तो आपको अगर ऐसा खिलना होगा तो आपको बता दिया जाएगा जब वो चीज होते रहेगी contract sign होते रहेंगे ठीक है और ऐसा भी नहीं कि आप बिलकुल एकदम घटी आप लेयर हो है ना आपको juggling भी नहीं आप बोलोंगे कि यार बेको I like खेलना है तो ऐसा भी नहीं होता है कि हाँ आप training period में कर सकते हो अपने आपको improve कर सकते हो ऐसा कुछ रहना चाहिए आप में तो बात है ना तभी तो आप महां पर जा पाओगे ना ने तो फिर आप महां पर खेली नहीं पाओगे कुछ करी नहीं पाओगे तो मतलब क्या है तो टोटली पैसा वेस्ट हो जाएगा तो मैंने आपको बात बता दी तो आपको एक जानकारी मिली होगी कि भई आई लीग और प्रोफेशनल डिविजन में भी इस टाइप का जोल जाल होता है ठीक है तो कई प्लेयर आपने देखा होगा अचानक सब सोचते होंगे यह प्लेयर कहां से आ गया तो वह ऐसे आ जाते हैं ना कई यह पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता तो इस तरिके स Sweet ने का तो आपके लिए अगर आपके जयुकमें रोकडा होतो या बहुत पैसे है तो थोड़ा सा development लेके फिर पैसे बनाना है मतलो आप क्या चाह रहा है आपके उपपर है मैंने आपको एक जरिया बता दिया एक रास्ता बता दिया एक news बता दिया information दे दी जो मुझे लगता है कि आपको देना जरूरी है बाकी फिर आप decide कर सकते हैं और जो भी officials अगर को यह video देख ले तो भाई मेरी बात का बुरा मत माने मैं एक तरीके से आपकी help कर रहा हूं है ना कल को सकता आपको की player मिल जाए इस वीडियो के माध्यम से या किसी तरह से तो आपकी help हो जाएगी बाकी मेरी बातों को कोई ऐसा बुरा मत माननी कि मैं कुछ अइसा कुछ बोल रहा हों कि गलत होरा है तो आसा है नहीं है कि पैसे दे के तो नहीं एक यू भटी बात है वहारत अब क्या होता है कि खिलाडी खे य खेल की तरह से, अपना पूझा की तरह से लेगिन जो बिजनसमें होते है वह खेल बाद में वह पहले बिजनस देखते पैसा पैसा पहले फिर खेल तो थोड़ा सा ऐसा उल्टा उल्टा तराज हुए तो आप उस बात को समझेगा थोड़ा है ना बिजनेस परपस से यह सब चीजी रहती है तो आप जादे यह सोची का कि यार यह गलत हो रहा है इसके उपर हम खड़े होंगे टुटर पर हैस्टे अधर काम तो ऐसे तो होता नहीं है है ना एक बिजनेस उसमें पैसा बनता है पैसा इन्वेस्ट होता है फिर पैसा उनको रेवेन्यू होता है तो यह सब चीजे होती है इसलिए इतने बड़े-बड़े अरपती लोग पैसा लगाते है स्पोर्ट्स पे भी तो आई होप कि आपको कुछ हद तक बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी और मैं समझता हूं कि कुछ प्लेयर्स के लिए फायदेमंद भी होगी अगर जो इस टाइप की न्यूस की वेट कर रहे होंगी कि ऐसा भी कुछ हो जाए हमारे लिए तो आई होप कि आपके लिए हेलफुल रहा हो होगा और जो मैंने आपसे भी पूछा था कि एज फ्रॉड वगेरा जो भी है चीजे तो अगर आप चाहते कि मैं उनके पर भी बोलूं और कुछ बाते आपको बताऊं तो कमेंड में मुझे बताईए कि क्या आप सुनना चाहते हो भी तो मैं जरूर फिर उसके उपर भी मे महनत पुछ दिए महनत पहले जो महनत करेगा वही लंबा चले और वह उचाईयों पर पहुंचेगा यह पक्की बात है है ना यह पैसे वासे तो आपको समझना पड़ेगा एस प्लेयर या एज़ा फैन और बस इसी तरह भारती फुटबाल को सपोर्ट करते रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जय हिंद जय भारत